Hello friends, welcome back to my channel Alizeh's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और आसान तरीके से बनने वाली चिकन दाना की रेसिपी। तो चलो शुरू करते हैं इसे बनाना। चिकन दाना बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो चिकन लिया है। मैंने इसे धो के अच्छे से क्लीन कर लिया है और इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। अब हम इन्हें मैरिनेट कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे 2 छोटे चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, 1 नींबू का रस, 2 छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच Garam masala powder, 1/4 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच Chat masala, नमक स्वाद अनुसार। अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चिकन में मैंने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ढक कर 2 से 3 घंटे के लिए मैरिनेट होने देंगे। चिकन हमारा अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 1 अंडा और 3 टेबलस्पून के करीब कॉर्नफ्लावर। ये आपके चिकन में बाइंडिंग का काम करेगा। अब हम इन्हें चिकन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को मैंने चिकन में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तेल को मैंने हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लिया है। अब एक एक करके इसमें चिकन को ऐड कर लेंगे। गैस का फ्लेम मैंने रखा है हाई पे। अब हम चिकन को 2 से 3 मिनट के लिए एक साइड पकने देंगे। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे पलट लेंगे और दूसरे साइड भी 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे।
चिकन हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी के चिकन्स भी फ्राई कर लेंगे।
क्रिस्पी और जूसी chicken dana recipe बनकर हमारा तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है और बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें।